नमस्कार, मैं Yashpal Hans करनाल से ज्योतिष की वार्ता के साथ। आशा है आप प्रसन्न होंगे। आज भैया दूज का पवित्र पर्व मना रहे होंगे। घरों के अंदर प्रेम और सौहार्द का वातावरण बढ़ रहा होगा। परस्पर भाई बहनों में, चाहे वो पिछली जनरेशन के हों, वर्तमान के हों, सबका प्रेम और सौहार्द बढ़ रहा होगा। मैं प्रभु से कामना करता हूँ कि घरों में प्रेम जागे, ताकि हमारा ज्ञान बढ़े और हमारा परस्पर स्वभाव और संबंध उनमें प्रगाढ़ता है। आज मैं आपसे पदम योग की बात करता हूँ। थोड़े से शब्दों में योग को इतना कठिन नहीं है। मैं अभी तो वही योग ढूंढ कर ला रहा हूँ जो आसान है, ताकि आपको समझने में भी इतनी कठिनाई ना हो और आप मुझे सब्सक्राइब भी करते रहें। आज मेरी लालसा यही है आजकल कि मेरा सब्सक्रिप्शन बढ़े और मैं दूर तक अपनी बात को पहुंचाने में सक्षम बनूं। मेरा जो इतने वर्ष तक मैंने उसको पढ़ा, मैं आपको मौखिक रूप में उसको समझा सकूँ। मैं पदम योग की बात कर रहा हूँ। इसको आप लिख लेना, सरल ज़रूर है, लेकिन उनके लिए है जिन्होंने बहुत बार पढ़ा हुआ है। जो प्रथम बार पढ़ रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा कठिन भी हो सकता है। मेरे प्यारे बंधुओं, वो स्पष्ट लिख रहा है रचनाकार, लेखक, ज्योतिषाचार्य कि अगर लगन से नवम भाव का स्वामी, अब देखिए आप, लगन से नवम भाव का स्वामी, दूसरे चंद्रमा से नवम भाव का स्वामी नवम में ही बैठ जाएं। अब ये कैसे बनता है, मैंने अभी बना के देखा, वीडियो रिकॉर्ड करने से पहले मैंने इसको फॉलो किया। धनु लगन है, धनु लगन है, धनु मकर कुंभ मीन मेष वृष मिथुन कर्क सिंह, नवम भाव में सिंह राशि आएगी जिसका मालिक सूर्य है। सूर्य भी नवम में बैठा हो। इस कुंडली के अंदर पंचम भाव के अंदर मेष राशि के अंदर चंद्रमा बैठा हुआ है, वहां से नवम भाव गिनो, सीधा लगन पर आएगा। धनु लगन है, दो मालिक हो गए, लगन से नवम सूर्य, चंद्रमा से नवम बृहस्पति। ये इस कुंडली के अंदर दोनों के दोनों नवम भाव में इकट्ठे हैं, पदम योग लगता है। वो कहता है ये व्यक्ति बचपन में चाहे कम पढ़ा हो, बाद में पढ़ता है और विद्या के कई संस्थान बनाता है और विद्या के क्षेत्र में अगर अग्रसर रहता है। ये योग वास्तव में बड़ा इंपॉर्टेंट है।
पदम योग। फिर समझ लीजिएगा, लगन से नवम, चंद्रमा से नवम, जो ग्रह उसके स्वामी हैं, वो नवम भाव में ही बैठे हों, भाग्य स्थान में ही बैठे हों, ऐसे व्यक्ति जीवन में। देखो, दो ही तो हमारे वो होते हैं, या तो हम लगन को पकड़ते हैं या चंद्रमा को पकड़ते हैं। चंद्र कुंडली है जी, ये लगन कुंडली है। आप इनको समझिएगा। आपको जब कुंडलियाँ आप देखने लग जाओगे ना, आपकी जिज्ञासा बढ़ती चली जाएगी। आप एक के बाद दूसरी कुंडली को पकड़ते, समझते, करते, आचार्य बन जाओगे। क्योंकि जो व्यक्ति जो काम करता है, उसमें से दस एक दिन हो ही जाता है। तो आप इसको प्रयास कीजिएगा। हर ग्रह के स्वभाव को समझने की कोशिश कीजिए। जैसे मैं कहता हूँ कि सूर्य आत्मा का स्वामी है, चंद्रमा मन का स्वामी है। जिनकी कुंडली के अंदर सूर्य और चंद्रमा को आप इकट्ठा देखो, समझ लेना कि इसकी आत्मा और मन बड़ा मिलकर चलते हैं। कई लोगों की आत्मा कुछ कह रही होती है, मन कुछ कह रहा होता है, कर कुछ देते हैं। चंद्रमा और सूर्य जिसका इकट्ठा हो, बहुत सोच कर जीवन जिए। उसको दूसरों के द्वारा कही गई अच्छी बातें पर अपने आप को इम्प्लीफाई करने में एक आनंद आता है। आप इन चीज़ों को पकड़िए। इसके बाद तीसरा मंगल आया। मंगल शक्ति का निरूपक है। मंगल के पास चार चीज़ें हैं। मंगल रक्त का मालिक है, मंगल डॉक्टरी व्यवसाय का मालिक है, मंगल मिलिट्री और पुलिस का मालिक है, मंगल सर्जरी का भी मैं कह सकता हूँ मालिक है। और जो लोग भूमिपति होते हैं, बहुत बड़े बड़े जिम्मेदार बन जाते हैं, उनका भी मंगल बहुत श्रेष्ठ होता है। मैंने अक्सर इनको रोचक योग में पाया, उच्च का मंगल पाया। और अगर कहीं उच्च का मंगल व्यक्ति के, आप यूँ समझिए कि दशम भाव में चला जाए, मकर राशि का होकर वो व्यक्ति जायदादें बनाता चला जाएगा, एंड पता नहीं इनके पास पैसा किस प्रकार प्रभु दे देता है। मैं आपको एक और बात बताता हूँ। बुध का अपना एक बड़ा विशेष महत्व है कुंडली के अंदर, लेकिन मंगल और बुध अगर इकट्ठे हो जाएं, ये कोई ना कोई खराबी पैदा कर जाते हैं। इस पर भी मैं विस्तृत चर्चा करूंगा। मुझे याद है कि मैंने किस किस टॉपिक पर आपसे बात करनी है। मेरे प्यारे बंधुओं, बृहस्पति अगर किसी की कुंडली में नीच का हो जाए, मैंने तो यहां तक भी कहने में संकोच नहीं किया कि उच्च का बृहस्पति भले ही काम करे ना करे, लेकिन नीच का बृहस्पति व्यक्ति को समाज में निंदित जरूर कर दे। ये मैंने अक्सर पाया। उसमें कोई ऐसा अवगुण पाया जाता है जो समाज के लोग उसको पसंद नहीं करते।
अब शनि है, उच्च का शनि बहुत लोगों के देखा, लेकिन नीच के शनि को मैंने अक्सर पाया कि ये अपनी अवगुण जो हैं वो अब दे कर जाता है, कोई ना कोई समस्या खड़ी रखेगा। और इसके निदान यही है, शनि अगर आपको समस्याएँ देता है तो आप जो ये चीज़ें खाने पीने की होती है ना, ये दान दिया करो। जैसे खट्टी चीज़ें होती हैं, यही दान किया करो। लंगर में मैक्सिमम दान किया करो। शनि लंगरों का मालिक है। अगर लंग, लंगर में आप नमक देते हैं, आटा देते हैं, ये चीज़ें देते हैं, तो आपको शनि कुछ नहीं कहेगा, क्योंकि शनि बड़ा एक, मैं कहूँ कि मैं तो उसको उत्कृष्ट कहता हूँ कि बहुत अच्छा है। आप भी उसकी उत्कृष्टता को देखिए, आप शनि के दान छोटे छोटे करते रहिएगा। अगर आप ये समझते हैं कि मैं समाज में इतना सम्मानित नहीं हूँ जितना मुझे होना चाहिए था, आप सूर्य को अर्घ देना शुरू कर दो, उसमें लाल रंग की रोली ज़रूर डाल देना, आपको समाज में माल मिलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि सूर्य मान और सम्मान का स्वामी। जिन लोगों की कुंडली में ये दशम भाव में चला जाता है, आप ये कह सकते हैं कि ये कुछ होगा, या तो कोई उच्च अधिकारी है या कोई बहुत बड़ा बिजनेसमैन है। यही स्थिति दशम भाव में मंगल की है। अगर मंगल बहुत अच्छी स्थिति के अंदर दशम भाव में चला जाए, व्यक्ति को छोटे छोटे चुनाव लड़वा देता है, जितवा भी देता है। तो मैंने आज आपसे पदम योग की बात करी। लगन से नवम का मालिक, चंद्रमा से नवम का मालिक, अगर नवम स्थान पर ही बैठ जाए, पदम योग इस फॉर्म। पदम योग का व्यक्ति पदम ही होता है, धनवान होता है, सुखी होता है, चतुर होता है। चालाक होना बुरी बात हो सकती है, चतुर होना कोई बुरी बात नहीं। जो अपने काम को साध सकता हो, तरीके से बात कर सकता हो। मेरे प्यारे बंधुओं, मैं आज की वार्ता को यहीं समाप्त करता हूँ। प्रभु से प्रार्थना करता हूँ कि भैया दूज का त्यौहार आपके परिवारों के लिए संगठन का कारण बने। बच्चों के द्वारा, बड़ों के द्वारा, सब भाई बहनों के द्वारा भाइयों को दिया गया आदर, भाइयों द्वारा दिया गया बहनों को स्नेह, परिपक्वता को प्राप्त करे, मजबूत हो, क्योंकि व्यक्ति उन्नति अपने घर के संगठन से ही शुरू करता है। इसी के साथ मैं Yashpal Hans आपसे आज्ञा भी चाहता हूँ, आपके परम कल्याण की कामना करता हूँ कि आप सब सुखी रहें। सुखी रहे संसार सब, दुखिया रहे ना कोई। ये अभिलाषा हम सब की भगवान पूरी होए। सब सुखी रहेंगे तो हम भी सुखी रहेंगे। इसी के साथ मैं आज्ञा चाहता हूँ। जय जगत, जय भारत। नमस्कार।